नमस्कार, जय हिंद साथियों, स्वागत है आज आप सभी का हमारे दृढ़ संकल्प यूट्यूब चैनल के आज के इस नए वीडियो में। मैं अभिषेक मिश्रा आज आप सभी लोगों के लिए क्लास सिक्स की Ncert Bhugol के महत्वपूर्ण प्रश्नों को व्याख्या के साथ में लेकर के आया हूं। इससे पहले हमने चैप्टर वन और टू के प्रश्नों को देखा था। चैप्टर वन में पूरे इकतीस प्रश्न थे और चैप्टर टू में हमको पंद्रह से सोलह प्रश्न मिले थे और चैप्टर थ्री में हमको मिलते हैं नाइन प्रश्न, जो कि आज हम आप सभी लोगों के लिए लेकर के आए हैं। आज चैप्टर टू का वीडियो आ चुका है, अगर आप लोगों ने उसको नहीं देखा है तो अवश्य देखिएगा। UPSC की जो प्रीलिम परीक्षा है ये हमारे बहुत ही नजदीक आ चुकी है और इसको देखते हुए हम क्लास सिक्स से लेकर के ट्वेल्थ तक की जो Ncert है इसके प्रत्येक चैप्टर के महत्वपूर्ण प्रश्नों को लाना शुरू कर दिया है, जिसमें क्लास सिक्स की NCERT हिस्ट्री के प्रश्नों को लाया जा चुका है। अगर आप लोगों ने इन वीडियोस को नहीं देखा है तो अवश्य देखिएगा, इसकी अलग प्लेलिस्ट बनी हुई है और प्लेलिस्ट में जाकर के आप वीडियोस को देख सकते हैं। और इसके बाद में ज्योग्राफी को स्टार्ट कर दिया गया जिसमें चैप्टर वन और टू के वीडियोस आ चुके हैं और चैप्टर थ्री के क्वेश्चंस को आज हम देखेंगे। इस चैप्टर का नाम है पृथ्वी की गतियां। तो आइए देखते हैं। सबसे पहला प्रश्न दिया जा रहा है, पृथ्वी का अपने अक्ष पर घूमना क्या कहलाता है? ऑप्शन ए घूर्णन, ऑप्शन बी परिक्रमण, ऑप्शन सी ए व बी दोनों, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट होगा, अर्थात इसकी व्याख्या के साथ में हम इसको समझेंगे। क्या है कि जो ये चैप्टर है थोड़ा सा सरल है तो इसको अच्छे से समझ लीजिएगा। पृथ्वी अपने अक्ष पर निरंतर घूमती रहती है, ये हम और आप सभी लोग जानते हैं, और लगभग 24 घंटे में अपना चक्कर पूरा कर लेती है, ये भी बात सही है। और जो ये घूमती है और 24 घंटे में अपना पूरा चक्कर पूरा कर लेती है, इसको कहते हैं घूर्णन। ये पृथ्वी अपनी जगह पर घूर्णन करती है और इसकी वजह से ही ये घूमती है और घूमने के साथ साथ 24 घंटे में अपना एक चक्कर पूरा करती है। तथा सूर्य के चारों ओर एक स्थिर कक्षा में पृथ्वी की गति को परिक्रमण कहते हैं। अब आपको यहाँ पर दो प्रश्न मिल जाते हैं। पहला प्रश्न की घूर्णन किसे कहते हैं, दूसरा प्रश्न की परिक्रमण किसे कहते हैं। परिक्रमण उसे कहते हैं जो सूर्य के चारों ओर ये चक्कर लगाती है। ये चक्कर पूरा होता है तीन सौ पैंसठ दिन और छह घंटे में। आमतौर पर हम और आप सभी लोग कहते हैं कि जो एक साल है, एक साल में पूरे तीन सौ पैंसठ दिन होते हैं और एक साल में सूर्य पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगा लेती है, लेकिन ये गलत है। क्या होता है कि तीन सौ पैंसठ दिन और छह घंटे में पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है, ठीक है। अब इसमें जो छह घंटे होते हैं इसकी डिटेल आगे देखें कि ये छह घंटे जाते कहाँ हैं, ठीक है। इसके लिए आगे प्रश्न दिया हुआ है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर दो को। तो दूसरा प्रश्न आप सभी लोगों के सामने है, पृथ्वी अपने अक्ष पर कितने डिग्री झुकी हुई है? बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। ऑप्शन ए साढ़े तेईस डिग्री, ऑप्शन बी तीस तेईस डिग्री, ऑप्शन सी तीस डिग्री, ऑप्शन डी साढ़े चौबीस डिग्री। तो आपको बताना है कि इन चारों में से कौन सा कथन सही होगा। जो पृथ्वी है ये थोड़ी सी झुकी हुई है, तो अपने अक्ष पर ये कितने डिग्री झुकी हुई है?
चलिए इसका आंसर हम आपको बताते हैं। इसका ऑप्शन ए बिल्कुल करेक्ट है, अर्थात पृथ्वी अपने अक्ष पर साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है। इसके बाद में हमको मिलता है क्वेश्चन नंबर तीन, यह भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। पूछा जा रहा है कि पृथ्वी का अक्ष एक काल्पनिक रेखा है जो इसके अक्षीय सतह से साढ़े छाछठ डिग्री का कोण बनाती है। जो समतल, जो सम, वह समतल जो कक्ष को, कक्ष के द्वारा बनाया जाता है उसे क्या कहते हैं? ऑप्शन ए प्रदीप्त समतल, ऑप्शन बी कक्षीय समतल, ऑप्शन सी प्रदीप्त वृत्त या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। आपको बताना है। इस प्रश्न को आप लोग एक बार फिर से समझ लीजिएगा। पृथ्वी का अक्ष एक काल्पनिक रेखा ही है, हम और आप सभी लोग जानते हैं, जो कि इसके अक्षीय सतह, जो अक्षीय सतह होती है ऊपर और नीचे वाली, इस पर साढ़े छाछठ डिग्री कोण बनाती है। ठीक है, अब जो ये साढ़े छाछठ डिग्री कोण बनाती है वह समतल जो कक्ष के द्वारा बनाया जाता है उसे हम लोग कहते क्या हैं, उस कक्ष को क्या कहते हैं? चलिए इसका आंसर हम आपको देते हैं। इसका ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल करेक्ट होगा, ये कक्षीय समतल होता है। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर चार को। तो चौथा प्रश्न आप, प्रश्न आप सभी लोगों के सामने पूछा जा रहा है कि प्रदीप्त वृत्त किसे कहते हैं? ऑप्शन ए ग्लोब पर वह वृत्त जो दिन तथा रात को विभाजित करता है। ऑप्शन बी ग्लोब पर वह वृत्त जो तापमान को विभाजित करता है। ऑप्शन सी ग्लोब पर वह वृत्त जिसके द्वारा किसी स्थान की सही स्थिति ज्ञात की जाती है। ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो जल्दी से इसका आंसर हमको कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। आप लोग हमारे आंसर देने से पहले इसका आंसर देने का प्रयास किया करें। चलिए अब इसका आंसर हम आपको बताते हैं। इसका ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट है। इसकी व्याख्या को भी देख लेते हैं, महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो इसमें दिया जा रहा है कि पृथ्वी सूर्य के प्रकाश से प्रकाशित होती है, ये आप सभी लोग जानते हैं। किसी ने प्रश्न पूछा था एक कि पृथ्वी है ये तो चमकती हुई हम लोगों को दिखाई नहीं देती है, लेकिन फिर भी ये खगोलीय पिंड है, ऐसा क्यों है? क्या है कि अगर आप अंतरिक्ष से देखेंगे तो पृथ्वी हमको चमकती हुई दिखाई देती है नीले रंग की, और नीले रंग की इसलिए दिखाई देती है क्योंकि सूर्य का प्रकाश पृथ्वी पर पड़ता है। और दूसरी बात यह है कि पृथ्वी पर जो जल है, ठीक है, पृथ्वी के एक तिहाई भाग में जल है, जल सतह से ढका हुआ है, ठीक, एक तिहाई भाग जल से ढका हुआ है, इस कारण से पृथ्वी हमको चमकती हुई अंतरिक्ष से दिखाई देती है और ये नीली चमकती हुई दिखाई देती है, इस वजह से हम इसको नीला ग्रह भी कहते हैं। ठीक है, तो जो सूर्य के प्रकाश से पृथ्वी, क्या होता है कि पृथ्वी सूर्य के प्रकाश से प्रकाशित होती है। पृथ्वी का आकार गोले के समान है, ठीक है, इसलिए एक समय में सिर्फ आधे, इसके आधे भाग पर ही रोशनी प्राप्त होती है। ग्लोब पर वह वृत्त जो दिन तथा रात को विभाजित करता है उसे प्रदीप्त वृत्त कहते हैं। ठीक है, अब इसको एक बार फिर से समझ लीजिएगा, अभी तो मैंने आपको इसको डिटेल में बताया है, एक बार फिर समझ लीजिएगा। क्या होता है कि जो सूर्य है, सूर्य के द्वारा हमारी पृथ्वी प्रकाशित होती है और पृथ्वी एक गोल है। ठीक है, अब सूर्य ने प्रकाश दिया तो आप देखेंगे प्रकाश ऐसा आएगा, एक मिनट, मान लीजिए ये सूर्य है, ठीक है, अभी पृथ्वी है जो चक्कर लगा रही है इसकी है। अब सूर्य ने प्रकाश दिया, अगर प्रकाश देगा तो आधे पर ही तो प्रकाश आएगा, यहाँ तक रहेगा, यहाँ तक आधे पर तो जाएगा नहीं ना। अब जो आधे पर रहता है प्रकाश तो पृथ्वी हमारी आधी ही प्रकाशित होती है, ठीक है। अब ग्लोब पर एक वृत्त होता है जो कि दिन और रात को विभाजित करता है, इस वृत्त को कहते हैं प्रदीप्त वृत्त। तो आप लोग इसको याद कर लीजिएगा, इस पर प्रश्न बन सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं पांचवें प्रश्न को। तो पांचवा प्रश्न पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी ऋतु, कौन सा ऋतु में परिवर्तन का कारण है? ऑप्शन ए सूर्य के चारों ओर सूर्य के चारों ओर पृथ्वी की स्थिति में परिवर्तन, या फिर ऑप्शन बी पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल, ऑप्शन बी सी चंद्रमा का पृथ्वी के चारों ओर स्थिर कक्षा में परिक्रमण, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। आपको बताना है कि जो हमारी पृथ्वी पर ऋतु परिवर्तन होता है इसका कारण क्या है, ठीक है। इसके लिए आपको यहाँ पर चार कारण दिए जा रहे हैं, अगर आपको आता है तो कमेंट बॉक्स में बताने की कोशिश किया करें, ओके। तो चलिए इसका आंसर हम आपको बताते हैं। इसका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही है, ठीक है। सामान्यतः क्या होता है कि एक वर्ष में, एक वर्ष को गर्मी, सर्दी, बसंत एवं शरद, अर्थात गर्मी, सर्दी, वर्षा और शरद ऋतु में क्या है कि बांटा जा सकता है, ठीक है। और ऋतुओं में परिवर्तन जो होता है ये सूर्य के चारों ओर जब पृथ्वी चक्कर लगाती है, पृथ्वी की स्थिति में परिवर्तन के कारण होता है, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स को। यहाँ पर आपको मिलता है उस प्रश्न का डिटेल जो कि पहले प्रश्न में आपको मिला था, ठीक है। तो पूछा जा रहा है कि लीप वर्ष, लीप वर्ष अर्थात अधिवर्ष कितने दिन का होता है? ऑप्शन ए तीन सौ छियासठ दिन, ऑप्शन बी तीन सौ अड़सठ दिन, ऑप्शन सी तीन सौ पैंसठ दिन, ऑप्शन डी तीन सौ चौसठ दिन। तो आप सभी लोगों को पता होगा कि ये जो लीप वर्ष होता है ये ऑप्शन ए इसका करेक्ट है, अर्थात तीन सौ छियासठ दिन का होता है। अब इसकी व्याख्या को देखेंगे तो आपको समझ में आएगा पूरी कहानी क्या है, ये तीन सौ छियासठ दिन का क्यों होता है। पृथ्वी को सूर्य की एक परिक्रमा पूरी करने में लगभग तीन सौ पैंसठ दिन और छह घंटे लगते हैं, ठीक है, जो कि मैंने आपको अभी पीछे बताया है। सुविधा के लिए हम इसको तीन सौ पैंसठ दिन ही कहते हैं, तीन सौ पैंसठ दिन में गिनते गिनते हैं, और जो छह घंटे होते हैं इसको, इस समय को हम छोड़ देते हैं, ठीक है। इस प्रकार चार वर्षों में चौबीस घंटे अर्थात एक दिन का अंतर हो जाता है। इस अतिरिक्त दिन को फरवरी के महीने में जोड़ा जाता है। इस प्रकार से प्रत्येक चौथे वर्ष में फरवरी माह जो होता है इसमें अट्ठाईस दिन और इस अट्ठाईस माह के बदले फरवरी में क्या होता है, अट्ठाईस दिन होते हैं वैसे, और जब लीप वर्ष आता है तो उसमें हम क्या करते हैं कि उनतीस दिन जोड़ लेते हैं, ठीक है, एक दिन और जोड़ लेते हैं जो कि अतिरिक्त दिन होता है, जिसको हम लोग चार सालों में छह छह घंटे करके छोड़ते आते हैं, छह चौक चौबीस, ठीक है, तो चौबीस घंटे हो जाते हैं पूरे। इसको हम एक अतिरिक्त दिन के रूप में फरवरी माह में एक जो तो चार वर्ष में एक बार जोड़ते हैं, ठीक है। इस प्रकार से चौथा दिन जो होता है वो तीन सौ साठ दिन का हो जाता है, अर्थात जो चौथा वर्ष होता है वो तीन सौ साठ दिन का हो जाता है, और इसे कहते हैं हम लीप वर्ष, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन को। यह भी बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, एक ही लाइन में है तो जल्दी से इसका आंसर भी बताइएगा। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि इक्कीस जून को पृथ्वी का उत्तरी गोलार्ध सूर्य की तरफ झुको झुका होता है। जो 21 जून होता है, 21 जून को क्या होता है, पृथ्वी का जो उत्तरी गोलार्ध होता है ये सूर्य की तरफ झुका हुआ होता है। सूर्य की किरणें कर्क रेखा पर सीधी पड़ती हैं, इसके परिणाम स्वरूप अधिक ऊष्मा प्राप्त होती है। इन क्षेत्रों में सबसे लंबा दिन तथा सबसे छोटी रात होती है, रातें होती हैं। पृथ्वी की इस अवस्था को क्या कहते हैं? ठीक है, जो पृथ्वी की अवस्था होती है इसको क्या कहते हैं? जब सूर्य की किरणें सीधी कर्क रेखा पर पड़ती हैं, ठीक है, और जो कर्क रेखा वाले जो मार जो वहां की जगह होती है उसके जो वहां पर लोग रहते हैं उसका जो स्थान होता है वहां पर अधिक ऊष्मा प्राप्त होती है, ठीक है, और वहां पर लंबा दिन होता है और छोटी रातें होती हैं। तो जो ये अवस्था होती है उसको कहते क्या है? ऑप्शन ए में दिया रखिए उत्तर आयनांत, ऑप्शन बी दक्षिण आयनांत, ऑप्शन सी विषुवत विषुव, ठीक है, ऑप्शन सी विषुव, या फिर ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो जल्दी से इसका आंसर हमको कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। चलिए अब इसका आंसर हम आपको बताते हैं। इसका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल करेक्ट है, इसको हम कहते हैं आयनांत, ठीक है। इसको हम आपको व्याख्या के साथ में समझाएंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये, आपके मेंस के लिए बहुत ही अच्छा है, ठीक है। तो 21 जून को उत्तरी गोलार्ध सूर्य की तरफ झुका हुआ होता है, ठीक है, जिससे क्या होता है, सूर्य की किरणें कर्क रेखा पर सीधी पड़ती हैं। उत्तरी ध्रुव सूर्य की तरफ झुका हुआ होता है, ठीक है, तथा उत्तरी ध्रुव रेखा जो होती है ये बाद वाले भागों पर लगभग छह महीने तक लगातार दिन रहता है। क्यों? क्योंकि यहां पर क्या होता है कि ये सूर्य की तरफ झुका हुआ होता है और यहां पर ये जल्दी बदलता नहीं, ठीक है। एक बार फिर से समझ लीजिएगा क्या होता है, जब 21 जून आता है तो 21 जून को जो उत्तरी गोलार्ध होता है ये सूर्य की तरफ झुका हुआ होता है। इसके परिणाम स्वरूप क्या होता है, जिससे कि जो सूर्य की किरणें होती हैं वो कर्क रेखा पर सीधी पड़ती हैं। अब जो उत्तरी ध्रुव होता है ये सूर्य की तरफ झुका हुआ होता है तथा जो उत्तरी ध्रुव रेखा होती है, ये उत्तरी ध्रुव रेखा है, ठीक है, इसके बाद वाले जो भाग होते हैं वहां पर लगातार छह महीनों तक दिन रहता है। इसके बाद में एक पॉइंट भी दिया जा रहा है, चूंकि उत्तरी गोलार्ध के बहुत बड़े भाग में सूर्य की रोशनी प्राप्त होती है, इसलिए विषुवत वृत्त के उत्तरी भाग में गर्मी का मौसम होता है एवं दक्षिणी भाग में क्या होता है, यहाँ पर सर्दी का मौसम होता है। और 21 जून को इन क्षेत्रों में सबसे लंबा दिन होता है और इसके साथ साथ बहुत ही छोटी रातें भी होती हैं। जब दिन लंबा होगा तो रातें छोटी होंगी ही, ठीक है। अब पृथ्वी की इस अवस्था को कहते हैं उत्तर आयनांत, ठीक है, आयनांत इसकी इसको कहते हैं। इसके बाद में हमको मिलता है क्वेश्चन नंबर एट, तो आइए इसको भी देखते हैं। आठवां प्रश्न आप सभी लोगों के सामने पूछा जा रहा है कि दक्षिण आयनांत के संदर्भ में नीचे दिए गए कथनों में से कौन से कथन सत्य हैं, ठीक है, कथन सत्य हैं या फिर कथन सत्य होंगे, ठीक है, कौन से कथन सत्य हैं, ठीक है। तो पहला कथन दिया जा रहा है कि दक्षिण ध्रुव सूर्य की ओर झुका होता है, ठीक है। इसके बाद में दूसरा कथन है सूर्य की किरणें मकर रेखा पर सीधी पड़ती हैं। तीसरा कथन दिया जा रहा है कि दक्षिणी गोलार्ध पर बड़ा दिन एवं छोटी रातें रातों वाली रा, रातों वाली ऋतुएं होती हैं। ये सारी क्रियाएं कब होती हैं? जब दक्षिण आयनांत की बात करें, दक्षिण आयनांत में ये तीन क्रियाएं होती हैं। कौन कौन सी? पहली है कि दक्षिण ध्रुव जो है ये सूर्य की ओर झुका हुआ होता है। दूसरा है कि सूर्य की किरणें मकर रेखा पर सीधी पड़ती हैं, और तीसरा है कि दक्षिणी गोलार्ध पर बड़ा दिन और छोटी रातें होती हैं। तो आपको बताना है कि इन तीनों में से कौन से कथन सत्य हैं। यहाँ पर थोड़ा सा मिसटाइप हो गया है तो आप लोग इस पर ध्यान मत दीजिएगा। चलिए अब इसका आंसर हम आपको बताते हैं। इसमें उपरोक्त तीनों कथन सत्य दिए जा रहे हैं, ठीक है, तीनों कथन सत्य हैं। व्याख्या के साथ में प्रश्न को समझेंगे तो दिया जा रहा है कि उपरोक्त तीनों कथन सत्य हैं। 22 दिसंबर को दक्षिणी ध्रुव के के सूर्य की ओर झुके होने के कारण मकर रेखा पर सूर्य की किरणें जो होती हैं ये सीधी पड़ती हैं। अब चूंकि सूर्य की किरणें मकर रेखा पर लंबवत पड़ती हैं, इसलिए दक्षिणी गोलार्ध में बहुत दक्षिणी गोलार्ध के बहुत बड़े भाग में प्रकाश प्राप्त होता है, इसलिए दक्षिणी गोलार्ध में लंबे दिन और छोटी रातें होती हैं और ग्रीष्म ऋतु होती है। अब पृथ्वी की इस अवस्था को कहते हैं हम लोग दक्षिणी आयनांत, ठीक है। अब इसके लिए यहाँ पर एक पॉइंट भी दिया जा रहा है कि उल्लेखनीय है, ऑस्ट्रेलिया में ग्रीष्म ऋतु में क्रिसमस पर्व मनाया जाता है, ठीक है। तो ग्रीष्म ऋतु में ऑस्ट्रेलिया में क्रिसमस पर्व मनाया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं आज के लास्ट प्रश्न को, अर्थात क्वेश्चन नंबर नाइन को। ओके, इसका उत्तर देने की आपको आवश्यकता नहीं है, आप सभी लोगों के सामने उत्तर आ चुका है। पूछा जा रहा है कि विषुवत के संदर्भ में नीचे दिए गए कथनों में से कौन से कथन सत्य हैं। पहला कथन है, इस अवस्था में सूर्य की किरणें विषुवत वृत्त पर सीधी पड़ती हैं। दूसरा कथन है, पूरी पृथ्वी पर दिन और रात बराबर होते हैं। तीसरा कथन है, कोई भी ध्रुव सूर्य की ओर नहीं झुका होता है। तो आपको बताना है कि इन तीनों में से कौन से कथन सत्य हैं। उत्तर दिया जा रहा है कि उपरोक्त तीनों कथन सत्य, अर्थात पहला, दूसरा, तीसरा। जो विषुव के संदर्भ में तीन कथन ये दिए गए हैं, तीनों कथन सत्य हैं। 21 मार्च से लेकर के 21 मार्च और 23 मार्च लेकर के नहीं, 21 मार्च को और 23 मार्च को सूर्य की किरणें जो होती हैं ये विषुवत वृत्त पर सीधी पड़ती हैं, जिसे विषुव कहा जाता है। जब विषुवत वृत्त पर सूर्य की किरणें सीधी पड़ती हैं तो इसे कहते हैं विषुव, ठीक है। अब 23 मार्च को उत्तरी गोलार्ध में शरद ऋतु होती है, जबकि जो दक्षिणी गोलार्ध है, दक्षिणी गोलार्ध में बसंत ऋतु होती है, ठीक है। अब 21 मार्च को क्या होता है, स्थिति इसके 21 मार्च को स्थिति इसके विपरीत हो जाती है। क्या होता है कि जो यहाँ पर दे रहा है कि 23 सितंबर को उत्तरी गोलार्ध में शरद ऋतु पड़ती है, तो यहाँ पर पड़ने लगती है क्या, गर्मी, ठीक है। शरद की जगह पर यहाँ पर दूसरी ऋतु आ जाती है, बसंत ऋतु, और जो दक्षिणी गोलार्ध है यहाँ पर पड़ने लगती है क्या, शरद ऋतु, ठीक है। तो आज के इस वीडियो में इतने ही प्रश्न थे। अब थोड़ी सी जानकारी भी ले लीजिएगा। जिन लोगों को Ncert के नोट्स चाहिए हैं वो लोग हमको व्हाट्सएप पर मैसेज करके Ncert के नोट्स ले सकते हैं। व्हाट्सएप नंबर आप सभी लोग के सामने eight five seven seven eight eight five nine three four. हमारे इस दृढ़ संकल्प यूट्यूब चैनल पर UPSC civil service exam IAS की तैयारी स्टार्टिंग से एक proper way में कराई जा रही है। तो आपको अगर UPSC की तैयारी करनी है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, पीछे के Videos को देखिएगा और साथ ही साथ Videos को शेयर अवश्य किया करें, जिससे कि जो लोग UPSC की तैयारी कर रहे हैं उन तक हमारे Videos पहुंच सकें और वो अपनी तैयारी को कर सकें।
आप सभी लोगों से एक और निवेदन ये है कि आप सभी लोग जो आपके अगल बगल में लोग रहते हैं वो UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो उन तक सूचना को पहुंचाइएगा कि हमारे चैनल पर UPSC की तैयारी फ्री में कराई जा रही है। और एक और बात यह है कि जिन लोगों को नोट्स लेने हैं वही लोग मैसेज करें जो लोग पे करके अर्थात पेमेंट दे करके मैं नोट्स लेना चाहते हैं। इसके लिए आपको बहुत ही कम रुपए देने पड़ते हैं, बहुत लो प्राइस पर आपको दिए जा रहे हैं। तो चलिए ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।